प्रेंटर 520 मोडल के बारे में अगर आप एपसन प्रेंटर 520 मोडल का जो है ड्राइवर डाउनलूड करना चाहते हैं तो आप जो है ड्राइवर कैसे डाउनलूड करेंगी ड्राइवर डाउनलूड करने का कम्प्लीट प्रोसेस में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप मिरे साथ वीडियो के कम्प्लीट प्रोसेस पर बने रहें ताकि बेतर तरीके से आपकी समझ में आए और आप बेतर तरीके से जो है ड्राइवर को डाउनलूड कर सक इसके अलावा दूस्तों अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर नए हैं तो आप हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिली आईए मैं आपको अब एपसन प्रिंट पांसो बीस मॉडल का जो मैं आपको बता रहा हूँ यहां पर कि आपको कैसे ड्राइवर सॉफ्ट्वेर को डाउनलूड करना है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं हमारे सामने एक नई साइड ओपन हो चुकी है और यहां पर आप देख सकते हैं कैई साइड दीगेंग दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारे प्रिंटर का मॉडल नेम है जो हमारे प्रिंटर का मॉडल है और यह हमारा जो है प्रिंटर है कापी अच्छा इंटरफेस है प्रिंटर का आप देख सकते हैं इस तरीके का मॉडल है का पीक्र मोर्डल है प्रेंटर का और in waxOL डौपर जो कैसे डाउनलोड करेंगे इसके लिए इसके लिए स्ट्रोल Ch항 करेंगे और यहां पर आप नीचेढ़निये और देखेंगे यहां पर यहां सी आप बेड़ाइबर को डाउनलोड कर सकते हैं यह जो यहाँ पर दिया गया है यह operating system है यानि कि यह जो ड्राइबर है in operating system के साथ जो है support करेगा विन्डू 11, विन्डू 10, विन्डू 7, विन्डू 8, विन्डू HP सभी के साथ यह supported है और यहाँ पर यह series दी गई है यह driver की आप जिस भी series को download करना चाहें आप उस series को जो है download कर सकते हैं चलिए अब यहाँ पर हम downloading का process देख लेते हैं हमें इस download के option पर click करना हुगा जब हम इस download के option पर click करेंगे तो हमें एक अगले page पर लेकर आएगा यह और जब अगले page पर लेकर आएगा तो यहाँ भी आप देख सकते हैं क्या यह operating system दिये गए हैं यहाँ पर इन इन operating system के साथ यह support करेगा और यहाँ पर यह driver की series दी गए हैं आप देख सकते हैं और यह driver बिंडो HP और बिंडो 7 का है सबसे उपर और नीचे आप जो है इन इन driver के साथ इसे install कर सकते हैं इन installer बिंडो है accelerator है यह आप किसी को भी यहाँ से download कर सकते हैं चलिए मैं यहाँ पर click कर लिता हूँ मैंने यहाँ पर click किया और आप देख सकते हैं जो हमारा driver है वो download होना शुरू हो चुका है यानि कि हमारे driver का जो download process है वो open हो चुका है आप देख सकते हैं मेरी skin पर यहाँ आप देख सकते हमारे ड्राइवर को जो डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो उपन हो चुका है तो आप इस तरीके से जो है ड्राइवर को डाउनलोड कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से बिना किसी प्रोब्लम के तो दोस्तो ये था एपसन प्रेंटर 520 मोडल के बारे में कि अगर आप एपस कोई सवाल है कोई डाउड है तो आप हमें वीडियो के कॉमेंट सेक्षेन में कॉमेंट कीजिए हम आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिस करेंगे इसके अलावा आप मेरे निव चैनल पर विजिट कर सकते हैं लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों में और प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें